मैं डॉक्टर इरशाद खानम स्वागत करती हूँ आप सभी का आपकी अपने यूट्यूब चैनल iLawTalks पर। दोस्तों, आज का हमारा विषय है फॉरेंसिक साइंस में बेहतर करियर कैसे बनाएँ। फॉरेंसिक साइंस जैसा कि आप सब जानते हैं कि वर्तमान में काफ़ी लोग इस कोर्स को कर रहे हैं क्योंकि इसमें करियर के ऑप्शन बहुत हैं। इस फील्ड में लोगों को एक उज्जवल भविष्य नज़र आ रहा है और विधि के क्षेत्र से जुड़े हुए लोगों के लिए तो ये और भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि अपराधियों तक पहुँचने का ये एक विज्ञान है। फॉरेंसिक तरीके से अपराधियों को पकड़ा जाता है और लॉ की फील्ड से जुड़े हुए व्यक्ति हों, चाहे वो लॉ की फील्ड के ना हों, एक जनरल ट्वेल्थ पास व्यक्ति भी इस कोर्स को कर सकता है और जो ग्रेजुएशन कर रहे हैं वो भी इस कोर्स को कर सकते हैं। इन इस कोर्स में पीएचडी भी होती है। तो वर्तमान का जो दौर है, वर्तमान का जो समय है, उसमें अपराधियों को पकड़ने के लिए फॉरेंसिक साइंस का बहुत बड़ा योगदान है और यही कारण है कि आज लोग इसको करियर के रूप में देख रहे हैं और इसको अपना भी रहे हैं। तो आज मैं आपको बहुत ही सरल भाषा में और बहुत ही विस्तारित रूप से ये बताने वाली हूँ कि फॉरेंसिक साइंस में अगर आप करियर बनाने का सोच रहे हैं तो एक बेहतर करियर आप कैसे बना सकते हैं। अपराधियों तक पहुँचने का विज्ञान, फॉरेंसिक साइंस में बेहतर करियर कैसे बनाएँ, आज का हमारा ये विषय है। लेकिन इस वीडियो को देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, लेटेस्ट अपडेट के लिए बेल आइकन को क्लिक कर दें। फॉरेंसिक साइंस जो है वो वर्तमान समय में एक उभरता हुआ करियर है। बढ़ते अपराध की इस दुनिया में इस क्षेत्र में भी जॉब पाई जा सकती है। इस ट्रेंड में अपराधी को पकड़ने के लिए फॉरेंसिक इन्वेस्टिगेशन की जानकारी दी जाती है, जो कि आजकल कानून का एक ज़रूरी हिस्सा है। इसके बगैर कानूनी प्रक्रिया जो होती है वो अधूरी होती है। तो यही वजह है कि फॉरेंसिक साइंस में भी करियर की अपार संभावनाएँ हैं। क्या होता है फॉरेंसिक साइंस? जिस विज्ञान का, जिस साइंस का उपयोग न्याय व कानून के लिए किया जाए तथा जो साइंस की तकनीक में अपराधियों को पकड़ने, व न्याय करने में सहायक होते हैं। मौके पर सबूत इकट्ठा किया जाता है फॉरेंसिक साइंस के माध्यम से, जो कि अपराधियों को पकड़ने और न्याय करने में सहायक होते हैं। मौके पर सबूत खोजना, उन्हें परखना, यही सब ज्ञान फॉरेंसिक साइंस में सिखाया जाता है। वारदात यानी कि कोई भी अपराध, कोई भी घटना किस तरह काम किया जाता है तथा अपराधियों को पकड़ने में सहायक उपकरण को प्रयोग करने के बारे में इसमें सिखाया जाता है। इसमें नए नए उपकरण बनाने संबंधी नॉलेज भी दिया जाता है। जैसे हम ये देखें कि जो आतंकवादी घटनाएँ हमारे देश में घट रही हैं और विदेशों में भी घट रही हैं और साथ ही साथ बदलते आपराधिक तरीकों ने पुराने तरीके से जो अपराध होते थे, रूढ़िगत अपराध, उनमें अब बदलाव हो गया है। जैसे जैसे विज्ञान का युग आया, विज्ञान ने तरक्की करी, हमने नई वैज्ञानिक टेक्निकें बनाई और उसी टेक्निक को उसके विरोध में अपराध भी होने लगे। जैसे हमने एटीएम का निर्माण करा कि पैसे निकालने में आसानी हो जाए तो लोगों ने एटीएम से पैसे चुराने का भी रास्ता खोज लिया। हमने मोबाइल से बैंकिंग की सुविधा शुरू की तो लोगों ने मोबाइल बैंकिंग से भी या ऑनलाइन बैंकिंग से भी पैसों को चुराना सीख लिया। यानी कि विज्ञान की तरक्की के साथ साथ अपराधी भी जो अपराध के तरीके हैं उनमें बदलाव ला रहा है और ऐसे उपकरणों को इस्तेमाल कर रहा है जो कि वैज्ञानिक है। तो उनका तोड़ करने के लिए, उनको आ, उनके खिलाफ सबूत जुटाने के लिए, अपराधियों को पकड़ने के लिए ये फॉरेंसिक साइंस जो है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। फॉरेंसिक विशेषज्ञों की आवश्यकता जो है अब इसी वजह से बढ़ रही है क्योंकि अपराधियों ने तरीके अपराध करने के बदल दिए हैं। आपराधिक वारदातों के आरोपियों की धरपकड़ के लिए प्रशिक्षित सुरक्षा बलों की ज़रूरत वर्तमान समाज और समग्र की आवश्यकता है। मतलब वर्तमान समाज में और वर्तमान समय में, आज का जो समय है उसमें हमें जो अपराधियों को पकड़ना है तो हमें एक ऐसे व्यक्तियों की, विशेषज्ञों की ज़रूरत है जो कि प्रशिक्षित हो और विज्ञान का नॉलेज रखता हो। इस विज्ञान का विशेषज्ञ अपराध से जुड़े लोगों को पकड़वाने में काफ़ी मददगार होता है। अपराधी हो या आतंकवादी हो, उनका स्केच तैयार कराने में फॉरेंसिक साइंस के विशेषज्ञ काफ़ी सहायक होते हैं। न्यायालय में भी इस विज्ञान की मदद लेकर जाँच को आगे बढ़ाया जाता है। आतंकवादी हो या और भी कोई आपराधिक गुत्थियाँ हो ओ या रहस्यमय मौत हो गई हो, इन सबको सुलझाने में फॉरेंसिक साइंस की एक अहम भूमिका होती है।
फॉरेंसिक विज्ञान से प्राप्त जो इनपुट है, उसको लेकर जाँच करने वाला अधिकारी न्यायालय के समक्ष हाजिर होता है और ज़रूरत पड़ने पर फॉरेंसिक एक्सपर्ट जो है, वो घटना स्थल पर निरीक्षण करता है। जैसे आप लोग मूवी देखते हैं, सीरियल देखते हैं या आप जिस क्राइम पेट्रोल देखते हैं, क्योंकि मैक्सिमम लोग जो हैं वो क्राइम पेट्रोल को देखते हैं। तो उसमें आपने बहुत सारी चीज़ें देखी होंगी कि जब किसी का मर्डर होता है, किसी का रेप होता है या फिर कोई आतंकवादी घटना घटती है तो एक फॉरेंसिक की टीम जाती है और वो हर चीज़ों का बहुत ही बारीकी से अध्ययन करती है, सबूतों को इकट्ठा करती है, जुटाती है, उनकी जाँच करती है और जाँच, इन सारी जाँच से और सबूतों से क्या होता है, अपराधियों को पकड़ने में काफ़ी सहायता मिलती है। तो उसी को हम कहते हैं फॉरेंसिक साइंस। अब फॉरेंसिक साइंस के महत्व की बात करें या वर्तमान में उसका जो क्रेज है, उस क्रेज की बात करें कि इतना क्रेज लोगों में क्यों हो गया फॉरेंसिक साइंस का। फॉरेंसिक साइंस अब विदेश में ही नहीं बल्कि भारत में भी लोकप्रिय हो गया है। इस क्षेत्र में बढ़ती हुई नौकरियों ने छात्रों को फॉरेंसिक विज्ञान का कोर्स करने के लिए विवश कर दिया है। इसकी पढ़ाई करने वालों के लिए नौकरी की कई संभावनाएँ हैं। इसमें डिप्लोमा कोर्स भी होते हैं और पी पीएचडी तक कोर्स होता है, यानी कि डिप्लोमा से लेकर तो पीएचडी तक की जा सकती है। छात्र छात्राओं के लिए हर स्तर पर नौकरी की संभावना है। यही वजह है कि अपराध का पता लगाने वाले इस विज्ञान का महत्व बढ़ता जा रहा है। इस क्षेत्र के लोग खून सहित शरीर के अन्य तरल पदार्थ की जाँच कर अपराधियों तक पहुँचने में मददगार साबित होते हैं। अब प्रश्न ये भी उठता है कि क्या कोई व्यक्ति केवल पढ़ाई करने से फॉरेंसिक साइंस का ज्ञाता हो जाता है? तो ऐसा नहीं है। आपको पढ़ाई के साथ साथ कुछ व्यक्तिगत क्षमताएँ भी आप में होनी चाहिए या व्यक्तिगत कौशल भी आप में होना चाहिए। तो व्यक्तिगत कौशल या क्षमताएँ क्या होनी चाहिए? पहला, जिज्ञासु स्वभाव हो। जिस व्यक्ति का ऐसा स्वभाव होगा कि जो जिज्ञासा को पैदा करता हो कि अगर ये चीज़ यहाँ है तो ये चीज़ क्यों है, जब तक आप में वो जिज्ञासा नहीं होगी किसी चीज़ को जानने की, तब तक आपके लिए कोई भी कोर्स जो है वो कंप्लीट नहीं है। कानून व्यवस्था पर आस्था और जिज्ञासा, आपको जब आप ये कोर्स करने जा रहे हो तो आपको हमारे देश के कानून पर एक यकीन रखना होगा, एक आस्था रखनी होगी तो कि आप जो है, जो भी अपने सबूत पेश करोगे, वो कानून उसको एक्सेप्ट भी करेगा और कानून पनिशमेंट भी देगा। ये कानून के प्रति आपकी आस्था जो है, वो होना बहुत ज़रूरी है। तीसरा है सटीकता के लिए चिंता, यानी आप जो वैज्ञानिक रूप से आप जिस चीज़ की जांच कर रहे हो, वो एकदम सटीक होनी चाहिए। आपके मस्तिष्क में एक ये चिंता होनी चाहिए, ये फ़िक्र आपको होनी चाहिए कि उसमें सटीकता हो। अगला, तार्किक, व्यवहारिक और व्यवस्थित दृष्टिकोण। आपका जो दृष्टिकोण है वो तर्क करने वाला होना चाहिए, सिस्टमेटिक होना चाहिए। और अगला है वैज्ञानिक विश्लेषण की क्षमता। आप में वो योग्यता होनी चाहिए जो कि एक वैज्ञानिक विश्लेषण करने के लिए आवश्यक होती है। तो ये जितने भी पॉइंट हैं, ये व्यक्तिगत कौशल क्षमता यानी कि जो व्यक्ति इस कोर्स को करना चाह रहा है उसको ये सब क्षमताएँ अगर उसमें होंगी तो वो बहुत ही अच्छा जो है फॉरेंसिक साइंस का स्टूडेंट या वैज्ञानिक बन सकता है। शैक्षणिक योग्यता की अगर हम बात करें तो कला एवं विज्ञान यानी कि साइंस वर्ग में बारहवीं उत्तीर्ण विद्यार्थी जो हैं वो इसमें स्नातक कर सकते हैं, यानी आर्ट्स का स्टूडेंट्स भी और साइंस का स्टूडेंट्स भी। ट्वेल्थ के बाद इसको कर सकता है ग्रेजुएशन के रूप में। इसके अलावा जो पर स्नातक यानी कि एमए की डिग्री या डिप्लोमा क्रिमिनोलॉजी करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, यानी कि ट्वेल्थ के बाद भी आप इस कोर्स को कर सकते हैं और आप स्नातक यानी कि बीए, बीकॉम, बीएससी ये सब करने के बाद भी ये कोर्स कर सकते हैं। डिप्लोमा भी इसमें होते हैं, वो भी कर सकते हैं। इसके लिए कला एवं साइंस में स्नातक होना ज़रूरी है। अगर आप एमए कर रहे हैं इसमें तो आपको आर्ट्स या साइंस में बैचलर होना ज़रूरी है। एमए करने के बाद आप पीएचडी भी इस विषय पे कर सकते हैं। फॉरेंसिक साइंस में कौन-कौन से कोर्स होते हैं उसके बारे में मैं आपको बता देती हूँ। बीए क्रिमिनोलॉजी यानी बीए में आप क्रिमिनोलॉजी सब्जेक्ट के रूप में ले सकते हैं। एमए क्रिमिनोलॉजी में कर सकते हैं। MA criminology and criminal justice administration में भी आप कर सकते हैं। बीएससी आप कर सकते हैं फॉरेंसिक साइंस में। एमएससी आप कर सकते हैं क्रिमिनोलॉजी में। एमएससी कर सकते हैं आप cyber forensic and information security में। एमएससी आप कर सकते हैं फॉरेंसिक साइंस में। पीएचडी भी आप कर सकते हैं criminology and criminal justice administration में। पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा भी कर सकते हैं आप क्रिमिनोलॉजी एंड फॉरेंसिक साइंस में। Post graduate diploma in criminology in police science, ये भी आप कर सकते हैं। Post graduate diploma in digital and cyber forensic and related laws, इसमें भी आप कर सकते हैं। Post graduate diploma in forensic science and related laws, post graduate diploma in forensic speech science and technology, post graduation graduate diploma in criminology and penology, diploma in criminology, diploma in fingerprint examination, diploma in forensic science and criminology, certificate course in forensic science expert. यानी कि आप देखिए कि इसके अंदर कितने सारे कोर्सेस हैं। आप बीए के स्टूडेंट हैं तो भी आप कर सकते हैं, आप एमए के स्टूडेंट हैं तो भी आप कर सकते हैं, आप साइंस वाले हैं यानी कि बीएससी वाले हैं, एमएससी वाले हैं तो भी आप कर सकते हैं। अगर आप पीएचडी वाले हैं, पीएचडी इस टॉपिक पे करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें कई डिप्लोमा कोर्स भी हैं और कई सर्टिफिकेट कोर्स भी हैं। इसी वजह से इसमें एक बहुत ही असीम संभावनाएँ जो हैं लोगों को नज़र आ रही हैं। अब बात करते हैं कि हमने ये डिप्लोमा कर लिया, करने के बाद नौकरी की क्या संभावना है, हम कहाँ पे नौकरी कर सकते हैं। तो फॉरेंसिक साइंस से डिग्री, डिप्लोमा तथा सर्टिफिकेट कोर्स करने वाले स्टूडेंट्स के पास नौकरियों की कमी नहीं है। इस फील्ड के लोगों के पास सरकारी क्षेत्र में सीबीआई, सीआईडी, पुलिस विभाग, आईबी, रक्षा मंत्रालय, forensic laboratory, narcotics department, bank, सेना, कोर्ट, अस्पताल, क्वालिटी कंट्रोल ब्यूरो में तथा प्राइवेट क्षेत्र में security service agency, law firm, detective agency, bank, insurance company आदि में जॉब की कमी नहीं है। यानी इतने सारे सेक्टर जो हैं वो आपके लिए खुले हुए हैं। फॉरेंसिक साइंस में पीएचडी करने के बाद केंद्रीय विश्वविद्यालय और स्टेट लेवल की यूनिवर्सिटी एवं उनसे संबंधित डिग्री कॉलेजों में अपने करियर की शुरुआत असिस्टेंट प्रोफेसर के रूप में शुरू कर सकते हैं। इसके अलावा रिसर्च का एरिया आपके करियर को नई दिशा दे सकता है। यानी आपको फॉरेंसिक साइंस में डिग्री, डिप्लोमा या फिर जो यूजी पीजी का कोर्स है, ये सब करने के पश्चात इतने सारे ऑप्शन आपके पास हैं कि आप गवर्नमेंट जॉब में भी जा सकते हैं और आप प्राइवेट सेक्टर में भी जा सकते हैं। तो ये बहुत अच्छा कोर्स है जो लोग करना चाहते हैं उनके लिए। कौन कौन से पद इसमें रहते हैं कौन कौन सी पोस्ट इसमें रहती है? फॉरेंसिक फॉरेंसिक साइंस में प्राप्त शिक्षा के आधार पर, क्योंकि अलग अलग एजुकेशन का ग्रेड है तो उसी के आधार पर जो है पोस्ट भी मिलेगी। Candidate teacher, professor, forensic engineer, genetic expert, forensic psychologist, forensic scientist, forensic investigator, forensic expert, environment analyst, forensic medical examiner, scientific officer, invest investigating officer, forensic analyst, security expert, forensic consultant, detective, ये ऐसे बहुत सारे महत्वपूर्ण पद हैं जहाँ पर कि उसको जॉब लग सकती है। और ऐसी कौन कौन सी संस्थाएँ हैं जो कि इससे रिलेटेड कोर्स करवाती हैं। पहली है National Institute of Criminology and Forensic Science, New Delhi, Bundelkhand University Jhansi, Lucknow University Lucknow, University of Pune, doctor B R Ambedkar University Agra, Patna University Patna, doctor Hari C Gaur विश्वविद्यालय Sagar Madhya Pradesh, in Institute of Forensic Science Mumbai. ये जो सबसे फेमस, सबसे प्रमुख संस्थाएँ मैंने उनके नाम दिए हैं। इनके अलावा भी बहुत सारे ऐसे कॉलेजेस हैं जहाँ पर कि फॉरेंसिक साइंस में डिप्लोमा डिग्री कोर्सेज किया करवाया जाता है। तो ट्वेल्थ के बाद के स्टूडेंट्स के लिए भी ये कोर्स जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और साथ ही साथ जो लोग ग्रेजुएशन कर चुके हैं, करियर के नए ऑप्शन ढूंढ रहे हैं, जिनको नज़र नहीं आ रहा है कि उनको क्या करना है अब, तो वो लोग जो है फॉरेंसिक साइंस में डिप्लोमा, डिग्री, पीएचडी ये सारे कोर्सेज करके एक विशेषज्ञ बन सकते हैं फॉरेंसिक के, और विशेषज्ञ बन के अपने करियर को एक नई नई ऊंचाई, एक नई उड़ान दे सकते हैं। तो मैं ये आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। अगर आपको पसंद आता है तो आप लाइक, कमेंट्स और शेयर ज़रूर करिएगा, और कमेंट्स आप ज़रूर करा करें। कमेंट्स से पता चलता है कि आपको कोई चीज़ पसंद आ रही है या नहीं आ रही है, क्योंकि ये जो वीडियो है ये करियर से संबंधित वीडियो है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो लॉ से रिलेटेड और करियर के कितने ऑप्शन हैं।
मैं उसके बारे में भी आपको बताऊँगी। तो मिलते हैं बहुत ही जल्द अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।